हेलो,
हाँ जी सर।
ये देखिए सर, ये अपना सॉफ्टवेयर इस तरीके से जब ओपन होता है तो आ, सबसे पहला काम क्या होता है ना कि हम यहाँ पे मास्टर्स जो होता है सर, ये सेटिंग्स के लिए बनते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने जिस तरीके से पहले कुछ सेटिंग वगैरह किया था, सेम उसी तरीके से यहाँ पे हम सेटिंग कर लेंगे। अब चूंकि ये बिल्कुल नया डैशबोर्ड है तो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि ये काम कैसे करता है, तो उसके लिए ये इंटरफेस अभी हम ओपन करते हैं, ठीक है। और बिल्कुल मैं स्टार्टिंग से आपको बता रहा हूँ और इसका क्या बेनिफिट है वो भी आपको समझ आ जाएगा सर अभी, ठीक है। ये वार्ड मास्टर है, बेड मास्टर है, अदर चार्जेस, सर्विसेज, इसमें तो कुछ कंफ्यूजन नहीं है, हम अपने अकॉर्डिंग वार्ड, बेड ये सब बना सकते हैं। और सर्विसेज का मतलब क्या है कि जो भी सर्विसेज हम अपने यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि E C G charges, bed charges, nursing charges, consultation charges, admit charges, तो जितने फला फला तरीके के चार्जेस है वो सब के सब हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे।
जी।
फाइन, ठीक है। ये चार्जेस क्रिएट करने के बाद क्या होता है कि ये जो चार्जेस आप क्रिएट करेंगे वो बिलिंग में रिफ्लेक्ट हो जाता है, ठीक है। और ये ये सीरीज है। सीरीज का मतलब क्या होता है कि जैसे ये एक ओपीडी सीरीज है, तो जो अपने पास रेगुलर पेशेंट्स आते हैं, जैसे आज एक पेशेंट आया, कल आया, परसों आया, तो वो जो पेशेंट्स आ रहे हैं तो वो हमारे पास एक रिकॉर्ड रहना चाहिए सिस्टम में कि कितने नंबर ऑफ पेशेंट्स आए, कितनी की बिलिंग हुई, सब कुछ। तो अभी जैसे ओपीडी में आपके पास जो पेमेंट आप लेते हैं वो कितना लेते हैं आप, अगर पेशेंट आपके पास ओपीडी में आता है तो तो इस पर डबल क्लिक कीजिए, ओपीडी सीरीज पे
दो सौ दो सौ। हम्म हम्म।
कीजिए डबल क्लिक किया सर आप, ये आया सर। यहाँ पे नीचे में हंड्रेड को टू हंड्रेड कीजिए सर। उसके बाद सबसे नीचे आकर के अपडेट पे क्लिक कीजिए सर, फिर ओके बटन पे क्लिक कीजिए, फिर ऊपर में जाकर के इसको क्लोज कीजिए। हाँ हाँ काट दीजिए। अब मैं आज के दिन सिर्फ एक टॉपिक आपको बता रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं नेक्स्ट ट्रेनिंग आपका ले लूंगा इसी तरीके से टाइम शेड्यूल करके। पहली ट्रेनिंग में आपको ये बता रहा हूँ कि अपने पास जितने भी नंबर ऑफ पेशेंट्स आएंगे तो उसकी एंट्रीज जो है वो हम ओपीडी में करेंगे, ठीक है।
जी सर।
तो उसकी एंट्री हम कैसे करेंगे उसे देख लेते हैं। सबसे पहले एंट्रीज में जाएंगे और यहाँ पे ओपीडी में जाएंगे। सुन रहे हैं आप?
जी जी जी।
अब उसके बाद यहाँ पे न्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आज का डेट हमारे पास यहाँ पे आ गया रिफ्लेक्ट होकर के। अब आप कीबोर्ड से एंटर बटन दबाइए,
जी सर।
फिर से एंटर दबाइए, फिर से एंटर, ये सब देखिए ऑटोमेटिक आता जाएगा। Enter enter enter, again enter, again enter. अब यहाँ पर आपका जो पेशेंट का नेम है, जो ओरिजिनल नेम है आज के दिन जो आया है उसका नाम लिखिए और कैपिटल लेटर में लिखिए।
फिर से एंटर दबाइए, फिर से एंटर। यहाँ पे कुछ डिटेल्स देना है तो डालिए, अदरवाइज छोड़ दीजिए। फिर से एंटर, यहाँ पे एड्रेस दे सकते हैं या छोड़ सकते हैं, जो भी है आपके पास वही डालिए। Enter, enter, city name, enter enter enter, yes very good, ठीक है सर, बढ़िया। जेंडर एंटर, यहाँ पे date of birth,
हम्म, ठीक है ठीक।
enter enter, blood group, हाँ ठीक है, मैरिड और not married, unmarried, referred by self, ठीक है। doctor अभी हमने क्रिएट नहीं किया था इसलिए आ रहा है, तो उसको सेल्फ रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। एंटर,
हाँ हाँ।
ये टू हंड्रेड ऑटोमेटिक आ गया अपने पास।
हम्म हम्म।
अगेन एंटर एंटर प्रेस कीजिए, enter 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 enter.
हम्म,
हाँ, तो फिर अब ये एंट्री आप जिस तरीके से किया ना आपने, इसी तरीके से आज के दिन आपके पास जितने नंबर ऑफ पेशेंट्स आए उसकी हम एंट्री कर लेंगे। इसको बोलते हैं ओपीडी एंट्रीज। अब आपको अपने बॉस को रिपोर्ट करना है कि आज के दिन मेरे पास कितने नंबर ऑफ ओपीडी पेशेंट्स आए, तो आप डिस्प्ले में जाओगे, ओपीडी रजिस्टर में जाओगे, आज के डेट ये दोनों में आ रहा है सेम डेट, यहाँ भी और यहाँ पे।
यस सर।
ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास टोटल अमाउंट कितना रिसीव हुआ, two hundred rupees. Number of patients कितने, अब जितने पेशेंट्स आएंगे वो टोटल अमाउंट ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर देगा। आपका काम क्या है कि इसको प्रिंट करा और अपने बॉस को रिपोर्ट दे दिया, या जो जो भी आपका सीनियर पार्ट है जो भी आपसे मांग रहा है, आपको कुछ मैनुअली कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। पहली चीज जो आज मैंने आपको बताया। सेकंड चीज क्या है कि जब हम ओपीडी बना, इसका रिपोर्ट तो जनरेट आपका हो जाएगा ऑटोमेटिक, जो अभी मैंने आपको बताया। सेकंड चीज इसमें जो करना था कि हम जब ओपीडी को एंटर कर रहे हैं तो एक ओपीडी का स्लिप भी प्रिंट होकर के आता है। तो मैंने आपको बोला था पहले भी, देखिए मैं अभी आप फिर से बता रहा हूँ, ये बस आप ना क्या कीजिए कि यहाँ पे देखिए मैं एक ऑप्शन की सेटिंग कर देता हूँ आपको, मैं इस तरीके से बताऊंगा, बस थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, आपको ये सुपर इजी लगेगा।
जी।
कीबोर्ड और माउस अभी छोड़िए,
जी।
ऑप्शन अपडेटेड क्लोज। अभी दोबारा से एक ओपीडी की एंट्री कीजिए, अभी एक रिसिप्ट निकल के आएगा, वो रिसिप्ट ना आप प्रिंट अभी कीजिए आप, मैं दिखाता हूँ क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं। कीजिए enter enter enter, yes very good, yes.
सर अब अब नहीं आएगा प्रीव्यू प्रिंट में जैसे?
नहीं नहीं आ आ सकता है सर, उसका एक पैटर्न है, मैं आपको बता रहा हूँ ये पैटर्न किस तरीके से काम करता है। ये देखिए, सबसे पहले तो इस एक सेकंड रुक जाइए आप, इस पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर इसको अपडेट कीजिए,
हम्म।
ओके कीजिए, you want to print, yes. अच्छा ये डायरेक्ट आपका प्रिंट आ रहा है ना, प्रिंट अभी निकल रहा है, प्रिंटर कनेक्टेड है आपका?
नहीं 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 अभी नहीं।
तो आपका प्रिंटर कनेक्टेड करना होगा तभी वो प्रीव्यू आएगा आपके पास।
हाँ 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 तभी आता है, सही कह रहे हैं।
अभी कोई प्रिंटर है सर आपके पास?
हाँ जी प्रिंटर है ना, हाँ है एम एस सर प्रिंटर है।
तो तो प्रिंटर को कनेक्ट कर लीजिए, अभी प्रिंट भी आ जाएगा, अभी आप प्रिंट भी देख लीजिएगा किस टाइप का आ रहा है। तो अभी अभी जिस तरीके से मैंने आपको ये ओपीडी की एंट्रीज बताई ना, तो ये एक बार आप ओपीडी की एंट्रीज ले लीजिए, जब आपका प्रिंटर लग जाएगा तो मैं आपको ना प्रिंट रिसिप्ट उसमें एक निकाल के दे दूंगा। मैं एक टाइमिंग और रखूंगा आपके साथ शेड्यूल का, और उसमें अभी नेक्स्ट में जो आपको ट्रेन, ये ओपीडी आपका एकदम क्लियर है ना, आपके कितने टोटल नंबर ऑफ पेशेंट्स आए, क्या आया, आप यहाँ से अपना सारा रजिस्टर मेंटेन कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग,
हाँ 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 बिल्कुल एकदम। जी।
क्लियर। अभी जो नेक्स्ट अपना पार्ट है कि मैं एक टाइम शेड्यूल करके आपको उसका आईपीडी का एक सपोर्ट आपको प्रोवाइड करा दूंगा कि आईपीडी में लाइक पेशेंट की एडमिशन कैसे होती है और उसके ऊपर जो हमारे एक्सपेंसेस आ रहे हैं, लाइक कुछ खर्चा आ रहा है हमारे पास, तो उसका हिसाब किताब कैसे रखेंगे। जैसे पेशेंट आपको क्या है ना कि एक पार्शियल पेमेंट करता है, जैसे टोटल तीस हजार का खर्चा आया, उसने आपको पाँच हजार दिया, दस हजार दिया, पंद्रह, तो उसको कंप्यूटराइज कैसे मैनेज करेंगे, तो उसका एक टॉपिक है, मैं आधा एक घंटा लगेगा, तो वो भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका।
जी जी
तो उसके लिए मैं एक शेड्यूल बनाता हूँ टाइम अपना, और फिर मैं आपको उसका भी ट्रेनिंग प्रोवाइड करा दूंगा। फिलहाल ओपीडी की एंट्रीज आप कर लीजिए इसमें, और ये जो आपका एक मैं आरडीबीएमएस का कुछ एरर आ रहा था डेटाबेस का, तो उसको मैं रेक्टिफाई कर देता हूँ सर,
जी।
ठीक है। तब तक आप ये कीजिए, फिर मैं एक शेड्यूल बना करके आपको इन्फॉर्म कर दूंगा सर। और कभी भी कोई दिक्कत आए, कोई प्रॉब्लम आए, जैसे फोन अगर नहीं लगे तो आप WhatsApp पे भी एक मैसेज सिर्फ ड्रॉप कर दीजिएगा।
लेकिन सर आज का नहीं आप रखिएगा शेड्यूल प्लीज, है ना?
तो कल का रखता हूँ फिर,
हाँ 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 कल का कल का रखिएगा।
ठीक ठीक है, यहाँ तक क्लियर है ना सर?
हाँ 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 यहाँ तक तो हाँ हंड्रेड परसेंट।
चलो ठीक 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 है, फिर मैं आईपीडी भी कर दूंगा, देखिएगा आप खुद आपको आसान लगेगा वो। चलो okay sir, okay, thank you,
Thank you sir.
thank you.